Welcome to my channel cook with shamiya. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chicken noodles की recipe, जो बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होती है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले पानी बॉईल कर लें, तकरीबन तीन लीटर पानी ले लें। जब पानी बॉईल हो जाए तब उसमें ऐड करें वन टेबल स्पून ऑयल और वन टेबल स्पून नमक। फिर इसमें स्पेगेटी ऐड कर दें, टू फिफ्टी ग्राम्स का जो पैकेट होता है वो ऐड कर दें। अब अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बारीक या मोटी वाली स्पेगेटी ले सकते हैं। इसको तोड़ के ना डालें, बस ऐसे ही ऐड कर दें और इसे मीडियम फ्लेम पर कुक कर लें। पाँच से आठ मिनट लगेंगे इसे कुक होने के लिए। इसे कम्प्लीटली कुक हो जाने दें, लेकिन इसे ओवर कुक ना करें। फिर इसे छान लें और ठंडे पानी से धोएं। इसका पानी निकल जाने दें। फिर इसमें टू टेबलस्पून ऑयल ऐड करें और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। ऐसा करने से स्पेगेटीज़ आपस में चिपकती नहीं हैं। इस तरह से आप चाहें तो इसे एयर टाइट कंटेनर में शॉर्ट पीरियड के लिए रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं। और आप जब भी noodles पकाना चाहें तो इसे निकाल कर गर्म पानी से धो लें और इसे इस्तेमाल कर लें। सबसे पहले एक पैन गर्म कर लें, उसमें ऑयल ऐड करें, फिर उसमें एक अंडा ऐड करें जिसमें नमक और काली मिर्ची ऐड करें और इसे स्क्रम्बल कर दें। अगर आप noodles में अंडा ऐड नहीं करना चाहते तो आप इस प्रोसेस को स्किप कर दें। एग स्क्रम्बल हो जाने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल के साइड में रख लें। अब इसी सेम पैन में फाइव टेबल स्पून ऑयल ऐड करें, गैस की फ्लेम को हाई कर लें। फिर इसमें ऐड करें one and half tablespoon ginger garlic paste और इसे स्टर करें। जिंजर गार्लिक की बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तब इसमें ऐड करें chicken. मैंने यहाँ पर 250 ग्राम्स chicken लिया है जिसे मैंने स्ट्रिप्स में कट किया है। इसे ऐड कर दें और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से भून ले। एटलीस्ट फाइव मिनट्स के लिए chicken को भून ले। chicken गल जाना चाहिए और उस पर गोल्डन कलर के इस तरह से मार्क नज़र आना चाहिए। इसमें स्प्रिंग अनियन ऐड कर देना, जो वाइट कलर का पोर्शन होता है उसे बारीक कट करके ऐड करना। और साथ ही साथ इसमें एक बहुत ही छोटी साइज़ की प्याज जो रेगुलर हम इस्तेमाल करते हैं वो कट करके ऐड कर दें। इसे अच्छे तरीके से भून लें, प्याज को नरम हो जाने दें। फिर उसमें ऐड करें जूलियन कट की हुई एक गाजर, एक शिमला मिर्च, एक कप कैबेज। इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे तरीके से भून लें। फिर सारे सॉसेस ऐड करें, जैसे one teaspoon red chilli sauce, one teaspoon vinegar, one teaspoon soya sauce, two tablespoon tomato sauce, four tablespoon Schezwan chutney, taste के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें, one teaspoon black pepper powder add करें, थोड़ी सी ग्रीन स्प्रिंग अनियन ऐड करें और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से सौटे कर लें। आप चाहे तो इसमें chicken क्यूब ऐड कर सकते हैं, चाहे तो स्किप कर लें, ये ऑप्शनल है।
इसे विदाउट chicken के सिर्फ सब्जियों के साथ भी बना सकते हैं। विदाउट chicken के अगर बना रहे हो तब इसमें दो chicken क्यूब का इस्तेमाल करें। बट chicken क्यूब जो है वो टोटली ऑप्शनल है, आपकी चॉइस है, आपको इस्तेमाल करना है तो करें, वरना स्किप कर दें। दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे तरीके से भून ले। आपको साइड में हल्का हल्का तेल नज़र आएगा। फिर इसमें स्पेगेटी ऐड करें, थोड़ा थोड़ा करते हुए ऐड करते जाए और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर ले। फिर इसमें फ्राई करके रखा हुआ अंडा भी ऐड कर दें। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी noodles पसंद हैं तो शेज़वान चटनी का प्रोपोर्शन बढ़ा दें और थोड़ा टेंगी खाना पसंद करते हो तो टमाटो सॉस ज़्यादा ऐड कर दें। हर इंसान का इंडिविजुअल चॉइस होता है कि वो कैसा खाना पसंद करता है, तो ये काम आप सर्विंग के वक्त भी कर सकते हो। जैसा भी आपका टेस्ट हो, स्पाइसी या फिर टेंगी, आप ऐड कर सकते हो। और आखिर में इसे गार्निश करें ग्रीन स्प्रिंग अनियन के साथ। recipe ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है और कमेंट करके ज़रूर बताएं। और एंड स्क्रीन पे जो बटर chicken की recipe लगी हुई है वो देखना ना भूलें, क्योंकि ये क्रीमी सी बन के तैयार होती है और बहुत टेस्टी होती है। वीडियो को ज़रूर लाइक दें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching my channel.